तो आज का इंडियन Airforce का री मेडिकल का रिव्यू शेयर करने से पहले हम आपको बताएंगे कि आपका पीएसएल कब आ रहा है, यानी कि जो ऑफिशियल डेट है वो पीएसएल का कब का Airforce ने रखा है, और आपका पीएसएल के बाद जो फाइनल एनरोलमेंट लिस्ट आता है जिसके अंदर अगर आपका नाम आ गया तो आपका हो गया। तो एनरोलमेंट लिस्ट आपका कब आएगा? पीएसएल पहले आता है और आपका उसके बाद एनरोलमेंट लिस्ट आता है, यानी कि पीएसएल आएगा पहले, उसके बाद आपका एनरोलमेंट लिस्ट आएगा, और उस लिस्ट के अंदर अगर आपका नाम आएगा, जैसे कि आज एक मतलब कि कल, कल आपका एक additional enrolment list Airforce ने जारी किया था सीएसबी का ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसमें कुछ लड़के, अ, अड़तीस लड़के थे और पंद्रह लड़के करीब वाई ग्रुप में थे वहाँ पर। तो जो छूटे थे री मेडिकल उनका हो गया था, अनफिट दिखाया गया था मतलब पीएसएल के अंदर, बट उनका हो गया। तो वो आपका एनरोलमेंट यानी कि फाइनल लिस्ट कहलाता है जो दस जून को आएगा। देखिए यहाँ पर ये आपका ऑफिशियल है पूरा Airforce का, जिसमें आपका इंटेक एक दो हज़ार इक्कीस के लिए सारा कुछ मेंशन किया गया है। ये पीडीएफ मेरे पास है। अ, देखिए डी नंबर आपको पॉइंट में दिख रहा होगा, जूम कर दिए पूरा क्लियर दिख रहा होगा। डी नंबर पॉइंट आप लोग पढ़िए, date of publication of PSL यानी कि प्रोविजनल सेलेक्ट लिस्ट। अ, इसमें देखिए जिनका नाम आपका ऊपर की तरफ रहेगा वो एकदम पूरे की तरफ मतलब कि समझिए कि सेफ जाएंगे, और इस बार आपका स्टैंड बाई भी लगेगा, हमको पता है, क्योंकि अभी देखिए कुछ लड़के, सात लड़के थे जिनका स्टैंड बाई में मतलब नाम चला गया। तो स्टैंड बाई आपका इस बार वाला इंटेक में बहुत ज़्यादा संभावना है। आपका संभावना क्या है, हंड्रेड परसेंट हमको लग रहा है कि चांस है कि स्टैंड बाई आपका इस बार का जो आएगा उसके अंदर स्टैंड बाई पक्का रहने वाला है। मेन तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन स्टैंड बाई भी रहेगा इसमें। कुछ लड़के स्टैंड बाई में जाएंगे ही जाएंगे इसमें। तो पिछला इंटेक दो दो हज़ार बीस में करीब ढाई सौ लड़के यानी कि दो सौ पचास लड़के ग्रुप एक्स के अंदर स्टैंड बाई के अंदर लगा था, जिनमें नाइन्टी सेवन केवल क्लियर हुआ था। तो ये स्टैंड बाई क्या होता है वो जान लीजिए। स्टैंड बाई आपका वही होता है जैसे कि आपका एएससी पर रिपोर्टिंग स्टार्ट होगा, यानी कि नाम आ गया आपका एनरोलमेंट लिस्ट के अंदर, एएससी पर रिपोर्टिंग था बट पहुंचे नहीं, लड़के जा नहीं रहे, एब्सेंट हो रहे हैं, बुलाया गया था इतने लड़के उस दिन आपसे सॉरी प्रेजेंट होने वाले थे, बट इतना ही मतलब कि वहाँ पर हुए, चार पांच वहाँ पर एब्सेंट हो गए। फिर उस डेट को गए चार पांच, उस डेट को भी एब्सेंट हो गए। मतलब कि जितना दिन आपका रिपोर्टिंग चलेगा एएससी पर, तो और जितना वहाँ पर एब्सेंट करते जाएंगे डेट वाइज, और ज-, वहीं पर क्या होगा कि उतना आपका जगह खाली हो जाएगा, ठीक उसी खाली जगह पर आपका स्टैंड बाई वालों का कॉल अप कर लिया जाएगा, और उसमें सारे लड़के तो जाएंगे, जितना भी नाम स्टैंड बाई में होगा उनको तो जाना पड़ेगा, बट क्या होगा कि सबका क्लियर नहीं होता है और वहाँ से बहुत सारे लड़के वापस भी आ जाते हैं। तो ये स्टैंड बाई में मतलब कि ना ही जाए तो आपका बेटर रहेगा, और मेन में आ जाए तो कोई बात ही नहीं है, आराम से हो जाएगा आपका। और वैकेंसी के लिए मैंने ऐसा कुछ नहीं बताया, बहुत सारे लड़के अफवाह फैला रहे हैं कि हम इतना बता दें, बट ऐसा हम कुछ अभी आपको बताया ही नहीं है कि इतना वैकेंसी है।
तो यहाँ पर देखिए date of publishing of enrolment list, यानी कि जो मेरा वीडियो आएगा वो तो 22 तारीख तक कंफर्म यानी कि आ सकता है आपका पीएसएल का, वो भी फुल आएगा, हम ये नहीं कि हाफ ही डालेंगे, सब कुछ बता देंगे। तो यहाँ पर date of publishing of enrolment list, यानी कि जो आपका पीएसएल के बाद जो एनरोलमेंट लिस्ट आएगा वो आएगा आपका 10 जून 2021 को, यानी कि 10 जून को आपका एनरोलमेंट लिस्ट आ जाएगा। पहले आपका पीएसएल आएगा 30 अप्रैल को और उसके बाद एनरोलमेंट आएगा 10 जून को, और जून के अंदर ही आप ज्वाइन भी कर जाएंगे। इसमें ये नहीं कि आपका टाइम लिया जाएगा कि आ, समझ जाइए तो आपका टेन डे दस दिन, जैसे ही आपका एनरोलमेंट लिस्ट 10 तारीख को आएगा, आपका जो रिपोर्टिंग है वो उन्नीस बीस बीस से मतलब बीस से मान कर चलिए आप लोग, 20 जून से आपका रिपोर्टिंग एएससी पर आपका स्टार्ट हो जाएगा। जहाँ जहाँ पर आपका एएससी था फेज टू का, वहाँ पर आपका रिपोर्टिंग स्टार्ट होगा। और ये भी आपको डायरेक्ट अपना एएससी पर ही रिपोर्ट करना है, ऐसा नहीं कि आप कहीं पर भी रिपोर्ट कर देंगे, मतलब हम कहीं पर नहीं, मतलब कि पहले दो दो हज़ार बीस वाले सीधे बे-, बेलगांव निकल गए थे, लेकिन इस बार आपको बता दें कि आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, अपने अपने एएससी पर जाकर आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंटेशन होगा, हल्का फुल्का मेडिकल चेकअप होगा, then आप अपना वहाँ से बेलगांव के लिए निकलेंगे अपना खुद का अरेंजमेंट पर, ठीक। और ये बाद में आपको वो, वो लोग सब कुछ मतलब कि अब पैसा आपको आप वापस कर देंगे, बस आपके पास स्लिप होना चाहिए, जो आपका रेल का टिकट या जो भी है सारा जो किराया वो लोग सेम ही देते हैं, चाहे फ्लाइट से जाएँ ट्रेन से जाएँ, वो सात आठ सौ के मतलब आठ सौ के करीब में आपका वही चार्ज जो सबका दे देते हैं, फेयर जो होता है। तो ये रहा कुछ आपका डेट वोट आपको बता दी, तो आप सब लोग कंफर्म होंगे कि कब आएगा कैसे होगा। बस अब आप मेरा वीडियो का वेट करिएगा जो पीएसएल का होगा, then उसके बाद आप एकदम नीचे बैठ जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक। अब आते हैं मेन मुद्दा जो होता है आपका यहाँ पर री मेडिकल का। तो री मेडिकल का बात करें तो देखिए यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट लिए थे अपना कमेंट सेक्शन से। तो लखनऊ 16 मार्च में 35 ग्रीन कार्ड 11 रेड मिला था, जिसमें से स्कोलसिस मैक्सिमम लड़के scoliosis, hand, hand angle anaemia था। आई वाले फिट हुए। आज रिपोर्ट था जो एक से लेके 11 तारीख वाले बच्चे थे उसके अंदर, अनुज कुमार का रिपोर्ट एक बताए थे यहाँ पर। उसके बाद आपको गोरखपुर का बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए आज इनका पॉइंट चेक हुआ है, कल रेड कार्ड या ग्रीन कार्ड मिलने वाला है। आज तो हम लोग हॉस्पिटल में थे तो आज का इनको नहीं पता है। आ, कल का आपको बताते हैं कि गोरखपुर में क्या हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं, आपको बता देते हैं कि 31 ग्रीन कार्ड दिए, जिनमें से 17 आपका 31 सॉरी आपका टोटल 31 कार्ड वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हुआ, जिसमें से 17 ग्रीन मिला, 14 रेड कार्ड मिला था। सिर्फ आ, बहुत मतलब कि बोले कि सर यहाँ पर स्टाफ बहुत ही कोऑपरेटिव है, छोटी मोटी प्रॉब्लम में फीड करेंगे आपको। डेंटल पॉइंट वालों को लखनऊ रेफ़र कर रहे हैं, आई वालों को बहुत ही हार्ड हो रहा है, यहाँ पर सब नॉर्मल है। D N S, E C G, C V S, scoliosis all to all fit हो गए। यहाँ पर मेरा दो पॉइंट था, दोनों क्लियर हो गया। D N S skin, D N S surgery और माइनर डी एन एस वालों को सबको ग्रीन कार्ड यहाँ पर मिल रहा है। और सर आपकी बहुत ही हेल्प था। यहाँ पर देखिए नंबर भी अच्छा खासा है, तो हो जाएगा। कट ऑफ तो बढ़ेगा आपका, इतना तो कंफर्म है कि आपका कट ऑफ जाएगा, बट उतना नहीं जाएगा जितना जाएगा, मतलब कि एक दो नंबर आपका दो नंबर मैक्स आगे जाने वाला है, ठीक। क्योंकि कट ऑफ बढ़ेगा, क्योंकि अभी आपका जो लास्ट फेज चला री मेडिकल का बहुत सारा ग्रीन कार्ड मिला है, बहुत सारा, ठीक। तो री मेडिकल मेडिकल के अंदर हमको लग रहा है कि आपका मतलब कि कार्ड तो मिला है भाई, ठीक। तो लड़के फिट भी हुए हैं, उनका नंबर भी अच्छा खासा है। वाई ग्रुप का बात करें तो दो नंबर आपका मैक्स बढ़ सकता है, समझ रहे हैं आप लोग। 29.25 से आप दो नंबर बढ़ा लीजिए। पहला दो दो हज़ार बीस मतलब कि उतना भी नहीं बढ़ा था, जो दो हज़ार मतलब कि दो दो हज़ार बीस वाला इंटेक था उसमें तो दो नंबर भी नहीं बढ़ा था, तो इसमें तो हम दो नंबर भी कम से कम बढ़ा कर चल रहे हैं कि चलिए इतना ही, हाँ इतना चलेगा आपका, ठीक। तो इकतीस दशमलव टू फाइव प्लस जिनका है वो सेफ है वाई ग्रुप के लिए। एक्स का आपको बता ही दिए, लेकिन इसके बाद हम एक्स का एक अलग से वीडियो बनाएंगे, वाई ग्रुप का भी उसमें रहेगा, जिसमें मतलब कि पूरा अच्छे तरीके से हम डिस्कस करेंगे कि क्यों आपका कट ऑफ इतना बढ़ेगा, कितने लड़के मेडिकली फिट और ई मेडिकल के अंदर कितने फिट हुए हैं, ओके। और जो बचे हुए हैं जो दिल्ली, पालम, चंडीगढ़ में, उतना उस सब आपका हिसाब किताब क्लियर हो जाएगा कितना यहाँ पर मिल रहा है। क्योंकि देखिए क्या है कि दिल्ली में भी अच्छा खासा चौदह लड़के उसी दिन ई सी जी के अंदर फिट कर दिए गए। तो लास्ट फेज में आपका मेडिकल का री मेडिकल जो चल रहा है अच्छा खासा जा रहा है यहाँ पर। तो देख सकते हैं सोलह तारीख में फिट हुआ हूँ, शाम के टाइम में कार्ड दिए थे। तो ये सीन था गोरखपुर का। और लखनऊ का बात करें तो इनका देखिए लखनऊ में इनका भी हुआ था, आज आठ को मिला, पंद्रह बंदों को आना था बट ग्यारह ही आए थे यहाँ पर, तीन को रेड कार्ड मिला, ठीक। तो आपको बताएं थे मैं यहाँ पर ओवरवेट वगैरह का पॉइंट बना था इनका। बागडोगरा का बात करें तो बागडोगरा में भी यहाँ पर चौंतीस ग्रीन कार्ड समझ ले, देख लीजिए कितना मिला, थर्टी फोर ग्रीन कार्ड, तीन रेड कार्ड। तो इसीलिए बोले कि लास्ट स्टेज में आपका थोड़ा सा जो री मेडिकल है थोड़ा सा मतलब कि कार्ड ज़्यादा मिल रहा है। कानपुर में थोड़ा सा वहाँ पर ऑपरेशन के लिए प्रॉब्लम हो रहा है, यानी कि कानपुर के अंदर से हमको आया, आ, कानपुर, हाँ कानपुर से ही था कि कानपुर में ऐसा हुआ कि जो ऑपरेशन करा कर गए थे उनको अनफिट मार दिया गया है, चाहे आपका डीएनएस का चाहे कुछ का भी ऑपरेशन हो वो अनफिट कर दिए गए, विदाउट ऑपरेशन जो गए उनको फिट किया गया है। तो कानपुर में कुछ इस तरीके का हुआ है। तो आज का पूरा ये मतलब कि पूरा आपको बता दिए रिपोर्टिंग वगैरह, बागडोगरा से भी बताएं, लखनऊ से भी बताएं। और ये आपका जो डेट था पीएसएल का भी यहाँ पर हमने क्लियर किया कि कब आपका आएगा यहाँ पर पूरा, ठीक। ये इनटेक भी आपको दिख रहा है एक दो हज़ार इक्कीस का है। तो सारे लड़के जो हैं कि अब पीएसएल का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तीस अप्रैल का काफ़ी दिन मतलब कि आप समझ रहे हैं ये महीना आपका ख़त्म हो जाएगा, ओनली आपका मतलब कि इधर जोड़ लीजिए आपका कुछ दिन उधर मतलब कि पर तीस दिन उधर आपका हो जाएगा और इधर का तो अप्रैल ज़्यादा दूर नहीं है, बट आपका आएगा। यहाँ पर बहुत सारे लड़का देखिए जिनका देखिए 45 से नीचे एक्स ग्रुप में नंबर है, आप 18 अप्रैल पर ही फोकस करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि बहुत कम चांस है आपका और वैकेंसी भी उतना है नहीं इस बार। आप लोग जितना बोल रहे हैं कि तीन हज़ार प्लस जाएगा, चार हज़ार वैकेंसी, ये सब कुछ नहीं है, आपको बता दिए पूरा क्लियर यहाँ से, क्योंकि इनटेक है आपका, रैली है नहीं कि यहाँ पर भरपूर मात्रा में लड़के चाहिए उनको। तो यहाँ पर आपका उतना ही होगा जो हम आपको बताएं, मतलब कि समझ गए सत्ताईस सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ ग्रुप एक्स का आप लोग वैकेंसी लेकर चले और बाकी वाई का मतलब कि 1200 से 1300 तक, मतलब मैक्सिमम यहाँ पर 1200 1300, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। वाई ग्रुप का वैकेंसी का बात करें तो 1200 आपका मैक्स होगा, मतलब कि वाई ग्रुप का हम बात करें तो। और वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी हेल्प मिले। यहाँ पर डेट ऑफ पीएसएल यहाँ पर देख सब आपको बता दिए।